बारिश की बूंदें भले ही छोटी हो, लेकिन उनका लगातार बरसना बड़ी बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है। वैसे ही हमारे छोटे छोटे प्रयास भी जिंदगी में बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी 4 नवंबर के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 4 नवंबर 2020 को बुधवार है और आज करवा चौथ का व्रत होगा, अर्थात ये विशेष पर्व है। आप सभी बहनों को जो करवा चौथ का व्रत कर रही है उन्हें बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत मंगल कामनाएं। आज के विशेष उपाय में करवा चौथ का क्या है मुहूर्त, क्या है सावधानियां और चंद्रमा को जल देने का विशेष मंत्र क्या है और पति की लंबी आयु का विशेष मंत्र इस एपिसोड के अंत में बतलाने वाला हूं, देखिएगा जरूर। संवत 2077 का कार्तिक कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज चतुर्थी तिथि है और आज मृगशीर्ष नक्षत्र है। आज चंद्रमा वृष राशि में ही रहेंगे दोपहर को 3:42 तक, उसके बाद में मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। आइए अब बात करें राहु काल की। आज दोपहर 12 बजे से लगा करके 1:30 तक राहु काल रहेगा और राहु काल में प्राय को शुभ कार्य का आरंभ नहीं किया जाता है। अब बात करते हैं शुभ चौगड़े मुहूर्त की, जिसमें सभी शुभ कार्य किए जाते हैं। इस समय काल का इंतजार किया जाता है। यह समय है प्रातःकाल 6:53 से लगा करके 9:53 तक और फिर वापस सायंकाल में 5:23 से शाम को 6:53 तक। आइए अब बात करें यात्रा मुहूर्त की। आज पश्चिम दिशा में यात्रा करना शुभ रहेगा, भाग्यशाली रहेगा। वहीं उत्तर दिशा में दिशा शूल रहेगा। ऐसी स्थिति में इस यात्रा को टालना चाहिए, लेकिन विशेष परिस्थितियां हैं, अपरिहार्य स्थितियां हैं, ऐसी स्थिति में तिल खा करके आप यात्रा का आरंभ कर सकते हैं। ये दिशा शूल दोष का परिहार हुआ। आइए अब बात करें आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में संख्या योग, केंद्रुम भंग योग, वेशी योग, नीच भंग राजयोग, अमर योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग और सरल योग का साथ मिलेगा। जितने ज़्यादा राजयोग होंगे, जितने ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे, जितने ज़्यादा पंच महापुरुष योग में से कोई योग होंगे, उतनी ज़्यादा कुंडली स्ट्रांग बन जाएगी, उतनी ज़्यादा कुंडली में बल मिल जाएगा और ऐसी स्थिति में व्यक्ति इंप्रूवमेंट देखेगा, सुख सुविधाएं देखेगा, अर्थात वो अपने जीवन में राशि ठाट बाट देखेगा। राजयोग का अर्थ यही है।
और जिस कुंडली में दुर्योग ज्यादा होंगे, अशुभ योग ज्यादा होंगे, वो व्यक्ति जीवन में संघर्ष देखेगा। अर्थात उसे अपनी हर आवश्यकता के लिए कोई न कोई सिचुएशन से फाइट करनी पड़ेगी, भिड़ना ही पड़ेगा, या ये बोल सकते हैं असंतुष्टिपूर्ण जीवन रहेगा। लेकिन यदि राजयोग की कुंडली आपकी है और आपकी कुंडली में राजयोग बहुत सारे विद्यमान है, जिस समय उस राजयोग की दशा आएगी वो समय काल आपकी लाइफ का गोल्डन टाइम पीरियड होगा। और ये आप जान सकते हैं राजयोग की कुंडली बनवा करके, क्योंकि इस राजयोग की कुंडली में आपको एक साथ में 3 कुंडलियां मिलेंगी, वैदिक ज्योतिष की कुंडली, अंक ज्योतिष की कुंडली और लाल किताब की कुंडली, और इन सब के उपाय भी। और फिर एक और कुंडली होगी, वो राजयोग की कुंडली होगी, उसमें राजयोगों का पूरा विवरण होगा, स्ट्रेंथ होगी, और उसके साथ में मिलेगा राजयोगों का विश्लेषण। आपकी कुंडली में कितने शुभ योग हैं, कितने अशुभ योग हैं, कितने मिक्स योग हैं, और उनका आपकी लाइफ में, आपके जीवन में क्या प्रभाव पड़ने वाला है। और जीवन में सिर्फ एक ही कुंडली काफ़ी होती है। वो कुंडली यदि विस्तृत कुंडली है, वो कुंडली में सारी इंफॉर्मेशन है, तो और किसी कुंडली की ज़रूरत होती नहीं, आवश्यकता होती नहीं। और इसीलिए इस एक ही कुंडली में हमने सारी कुंडलियों का समावेश कर दिया है। अर्थात जो आपको बुक्स मिलने वाली है या जो आपको कुंडलियाँ मिलने वाली है, उसमें इतनी जानकारी है कि जीवन में इसके अलावा और कोई कुंडली बनाने की आवश्यकता नहीं है। आइए राशिफल से पहले बात करते हैं लक्ष्मी जी की दीपावली की। विघ्न निवारण के लिए श्रीमान गणेश जी सुप्रसिद्ध हैं। न केवल विघ्न विनाशी नहीं, वरन प्रत्येक कामना भी इनकी उपासना से पूर्ण होती है। मां लक्ष्मी प्रत्येक व्यक्ति के संपूर्ण जीवन की आराध्या हैं, संसार का आधार है। मां लक्ष्मी की कृपा से धन, यौवन, रूप, पद, प्रतिष्ठा, यश और कीर्ति सभी कुछ उपलब्ध हो जाता है। अगर श्री गणपति महाराज एवं लक्ष्मी जी इन दोनों शक्तियों का आशीर्वाद मिल जाए तो हमारी सभी कामनाएं पूरी हो सकती है। हम पा सकते हैं अपार धन, यश और वैभव। जहां मां लक्ष्मी की पूजा उपासना आपको लक्ष्मीवान बनाती है, वहीं गणपति जी की पूजा उपासना आपको तीक्ष्ण बुद्धि और चतुराई प्रदान करती है। दीपावली का महापर्व बस आने ही वाला है। हर कोई चाहता है कि इस पावन पर्व पर वह माता लक्ष्मी जी को और भगवान गणपति जी को प्रसन्न करके अपने आने वाले जीवन को संवार ले, अपने कष्टों को सौभाग्य में बदल दे, अपने दुखों को दूर करके भौतिक सुखों की झोली भर ले। तो आपके लिए एक अवसर है दीपावली पर लक्ष्मी विनायक कलश के माध्यम से पूजा करने का, स्थापित करने का। बदलिए अपना भाग्य और आह्वान कीजिए सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य का इस दीपावली पर। आइए अब आरंभ करते हैं आज का राशिफल 4 नवंबर 2020 के लिए। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की।
मेष राशि के लिए राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 22 डॉट, ये कॉम्बिनेशन मिला करके इस चंद्रमा को 67% से ज़्यादा 75% पॉजिटिव बना देता है। 25% फिर भी आपको मायूसी हाथ लगेगी या आपको ज़्यादा एफर्ट करके इस लाभ को बढ़ाना पड़ेगा। राशि से सेकंड हाउस का चंद्रमा आज आपको परिवार वालों से कुछ अच्छे संबंध बनाने का मौका देगा, कुछ न कुछ गेन मिल सकता है आपको। और यूं भी आज का दिन करवा चौथ का दिन है, ऐसी स्थिति में ससुराल की तरफ से, सास की तरफ से या पति की तरफ से कुछ न कुछ खास गिफ्ट, ऑर्नामेंट्स या कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सरप्राइज गिफ्ट आज आपका इंतजार करेगा। उससे आप बहुत ही उत्साहवर्धन हो जाएगा या बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। लेकिन जो लोग आज जॉब में हैं, बिजनेस में हैं, उन लोगों को आज कुछ न कुछ अनसेटिस्फेक्शन भी देखने को मिल सकता है या मैनेजमेंट की तरफ से आपके ऊपर प्रेशर और या फिर एक प्रकार का डर सता सकता है कि हो सकता है छटनी में आपका भी नंबर आने वाला है। लेकिन घबराइए मत, इतनी खराब स्थितियां नहीं है कि आपकी नौकरी छूट जाए। हालांकि सोच विचार बहुत ज़्यादा होगा, सिर दर्द आपका आज होगा, अतः सर पकड़ लेगा, बहुत ज़्यादा असंतोष, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी सोच सोच के परेशान हो सकते हैं। लेकिन फाइनेंशियली गेन फिर भी होगा, सुख भी प्राप्त होगा, लेकिन अपने जो भी भाव हैं वो जरूर आपको कंट्रोल करने पड़ेंगे, अन्यथा अपने ऑफिस में या राह चलते हुए लापरवाही में किसी से टकरा जाने से महिला के हाथों अपमान हो सकता है। उससे बचने के लिए जितना हो उतना सावधान होकर के चलें। आज का दिन बहुत ही ज़्यादा केयरफुल रहने की आवश्यकता है। बिना किसी बात के भी कोई न कोई फ्रेंड सर्कल में या ऑफिस स्टाफ से बातचीत बिगड़ सकती है, वाद विवाद उभर सकता है, ये सब बुरे फल भी मिल सकते हैं। लेकिन इसके सामने अच्छे फल ज़्यादा है। फाइनेंशियल स्ट्रेंथ या ये बोल सकते हैं आपके घर परिवार में सुख शांति समृद्धि की बातें आज के दिन ज़्यादा होंगी और इन्वेस्टमेंट का फायदा भी आपको मिल सकता है, गेन मिल सकता है। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 4। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि भाव में ही चंद्रमा विराजमान है, जो कि बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा अर्थात बाधक तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% पॉजिटिव, 33% आपको वीकनेस देगा, नेगेटिविटी भी दे सकता है। लेकिन ये ध्यान रखना पड़ेगा कि आज दोपहर को ही चंद्रमा चेंज हो जाएगा, 3:40 पर राशि से सेकंड हाउस में अर्थात मिथुन राशि में चंद्रमा आ जाएगा। तो जो स्ट्रेंथ है उसमें भी और वीकनेस आ सकती है। ऐसी सिचुएशन में आप अपना सारा काम सुबह के शेड्यूल में या दोपहर तक 3:40 तक मैक्सिमम काम निपटा लें, या जो अर्जेंट है उसको तो निपटा ही लें, वो ज़्यादा बेटर रहेगा।
क्योंकि ये जो सिचुएशन है दोपहर तक वो फाइनेंशियली गेन दे सकती है, इन्वेस्टमेंट का गेन दे सकती है। और जो बड़े लोग हैं और जो बुजुर्ग लोग हैं, जो घर के आपके सदस्य हैं, उन सभी से संबंध मधुर बन सकते हैं या फिर समाज में आपका नाम हो सकता है। आज के दिन आपकी गुडविल इंप्रूवमेंट पे होगी, या ये बोल सकते हैं कि आज जिन लोगों से भी आपको मिलना है, जो लोग मार्केटिंग के क्षेत्र में, इंश्योरेंस के सेक्टर में है, या जिन लोगों को जनता के बीच में जाकर के अपनी बात रखनी है या अपने कामकाज के लिए आपको किसी लोगों से सिफारिश करवानी है, तो उन लोगों से मिलना पड़ेगा। ऐसी स्थिति में जन व्यवहार में आज सफलता आपको मिलेगी। जिन लोगों का इंटरेस्ट एस्ट्रोलॉजी में है, मंत्र तंत्र यंत्र में है, गूढ़ विद्याओं में है, आज उनको कोई न कोई बुक प्राप्त होगी या किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात होगी जिससे आपकी जिज्ञासा शांत होगी। फ्रेंड्स से या पारिवारिक सदस्यों से आज मेल मुलाकात हो सकती है। आपको साहित्य का लाभ हो सकता है। हेल्थ आज के दिन बहुत अच्छी रहेगी और आपके पारिवारिक स्थितियों में सुख और आनंद की वर्षा होने वाली है, अर्थात स्थितियां घर और परिवार में बहुत ज़्यादा आनंददायक रहने वाली है। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 5। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से 12th house में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ रिजल्ट नहीं देता है, लेकिन दोपहर को 3:40 से यही चंद्रमा शुभ रिजल्ट देने लगेगा, आपकी राशि में आ जाएंगे। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का 7 और अष्टवर्ग में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% नेगेटिव बना देता है, 33% ही सपोर्ट मिलता है। लेकिन दोपहर के बाद में दोपहर को 3:40 से यही चंद्रमा 67% पॉजिटिव हो जाएगा, 33% ही नेगेटिव रहेगा। ऐसी सिचुएशन में दोपहर के 3:40 तक आप आलस्य में या वीक एनर्जी के शिकार हो सकते हैं। आपको कोई न कोई रोग परेशान कर सकता है। मानसिक और शारीरिक रूप से आप बहुत ज़्यादा दुखी, परेशान या आप तनाव में रह सकते हैं। जो भी कामकाज आज करेंगे, जिस किसी को भी पैसों का लेन देन करेंगे, उसमें पैसा अटकने की संभावनाएं ज़्यादा है। ऐसी स्थिति में आप टाइम लिमिट का ध्यान रखिएगा कि दोपहर को 3:40 के बाद में या अपने सिटी के अनुसार ये समय थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, तो अप्रोक्सीमेट समय आप 4 बजे मान लीजिए कि 4 बजे के बाद में जो भी लेन देन करेंगे वो फिर भी सेफ रहेगा। सूर्योदय से लगा करके दोपहर के 3:40 तक आपको सावधान रहना है, अन्यथा अपमानित होने की स्थिति आ सकती है, मान सम्मान की हानि हो सकती है। बहुत ज़्यादा खर्चा आज होगा और आज का खर्चा तो होना ही चाहिए क्योंकि आज करवा चौथ है। आपको अपने जीवन साथी को कोई न कोई इंपॉर्टेंट गिफ्ट देना चाहिए। गिफ्ट देने का अर्थ अपनी वैल्यू नहीं बताना है, अपना स्नेह प्रदर्शन करना है, अपनी ओर से वो प्यार जताना है जिसके लिए आपके साथ में रिश्ता बंधा हुआ है।
आज के दिन घर और परिवार वालों से कहीं न कहीं कोई स्थितियां बिगड़ने की स्थिति भी आ सकती है। बहुत से लोग आज गुस्से में आकर के व्यर्थ में ही अपना काम खराब भी कर सकते हैं, उससे बचने की सलाह दे रहा हूं। आज का लकी कलर है गोल्डन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 6। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से 11th house में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति है और चंद्रमा आपकी राशि के अधिपति है और उच्च राशि के हैं। राशि से 11वें भाव में जो लाभ भाव है वो ऐसा स्थान है, ऐसा भाव है जहां पर हर ग्रह जाकर के शुभ फल ही देता है। तो यहाँ तो आपकी राशि का अधिपति चंद्रमा है जो कि सबसे ज़्यादा शुभ फल देने की स्थिति में, और आज के दिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 36 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 100% इस चंद्रमा को पॉजिटिव बना रहा है। लेकिन ये पॉजिटिविटी दोपहर को 3:40 तक ही रहेगी। उसके बाद में चंद्रमा मिथुन राशि में आ जाएंगे, तब आपकी राशि से 12th house में आ जाएंगे। तो सब कुछ जो अच्छा है वो आपको समय पर निपटाना पड़ेगा, नहीं तो यही चंद्रमा 67% सपोर्ट करेंगे, 33% नेगेटिव हो जाएंगे शाम के समय। ऐसी स्थिति में सूर्योदय से लगा करके दोपहर तक आप जो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे उसमें गेन मिलेगा। यदि आप जॉब करते हैं, यदि आप प्रोफेशनल हैं और यदि आप बिजनेसमैन हैं, हर हालत में आपको फायदा मिलेगा, नकद लाभ मिलेगा, जिसको आम भाषा में बोलते हैं काम किया और इधर गेन मिला, वो स्थिति आज आपके साथ में रहेगी। जो भी विवाद हो, जो भी कोई झगड़ा हो, जो भी स्थितियां खराब हो, उन सब में आपका पलड़ा भारी रहेगा, चाहे वो कोर्ट कचहरी का मैटर हो और चाहे वो आपसी विवाद हो और चाहे वो पैसों का विवाद हो, हर तरफ से आप ही जीतेंगे, ये बात निश्चित है। और जो लोग लिक्विड में काम करते हैं उन लोगों को फ़ायदा ज़्यादा होगा, चाहे वो दूध का काम कर सकते हैं, पानी का काम कर सकते हैं, मिनरल वाटर का काम कर सकते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स का काम कर सकते हैं, परफ्यूम का काम हो सकता है या केमिकल से संबंधित काम हो सकता है। जो आज की तारीख में सैनिटाइजेशन से संबंधित केमिकल्स होते हैं, हॉस्पिटल में सप्लाई होती है, उनसे संबंधित काम करने वाले लोग आज ज़्यादा गेन कमाएंगे, ज़्यादा काम धंधा होगा। अपने जो परिवार वाले हैं या ख़ानदान वाले हैं उनसे आज मेल मुलाकात हो सकती है या वो आपके घर आ सकते हैं। और यदि आपकी नई नई शादी हुई है और इस समय पहला करवा चौथ का व्रत आपका है तो उन सभी का आशीर्वाद देने आना बनता ही है। आज के दिन सुखों में वृद्धि होगी, अच्छा खाना पीना और ये सब घर में एक अच्छा वातावरण आज आपको देखने को मिलेगा। लेकिन शाम के समय राशि से 12वां चंद्रमा आ जाएगा, इसलिए अपने आचार विचार पर, इसलिए अपने मुंह पर आप शांति रखें, ताला लगा कर रखें, ऐसा कोई बात मुंह से नहीं निकल जाए जो दूसरों को बुरी लगे। आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 1।
आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से 10th house में, आपकी राशि से कर्म भाव में चंद्रमा विराजमान है, सुखद स्थिति है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार मित्र तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 35 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 100% इस चंद्रमा को बेटर बना रहा है और दोपहर के बाद में भी ये चंद्रमा बेटर ही रहने वाला है, क्योंकि आने वाली 7 तारीख की सुबह तक ये चंद्रमा कंटिन्यू आपको गेन देता रहेगा। ऐसी स्थिति में 4, 5, 6 ये जो 3 दिन है कंटिन्यू आपके लिए बेटर बने हुए हैं, आप इसका फायदा उठा सकते हैं। आज के दिन आपको सुख, जो आप चाहते हैं वो सफलता, हर कार्य में सफलता, हर प्रयास में सफलता और हर प्रयास में आपको कुछ न कुछ गेन मिलना। चाहे आप जॉब करते हैं, चाहे आप बिजनेस करते हैं और चाहे आप प्रोफेशनल हैं और चाहे आप सिर्फ पूजा पाठ का ही काम करते हैं, आप वास्तुशास्त्री हैं, आप ज्योतिष का ही काम करते हैं, कोई भी आपका कर्म है, आज आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलेगी, सफलता मिलेगी, आपका कंसंट्रेशन बहुत शानदार रहेगा। व्यापार में या कैरियर में, हर सेक्टर में आज बहुत अच्छी स्थिति रहेगी, अर्थात ये बोल सकते हैं आपका पलड़ा भारी रहेगा। हेल्थ बहुत शानदार रहेगी और बहुत ही गुणवान लोगों से, जिसको बोलते हैं एक्सपर्ट, अपने अपने क्षेत्रों में एक्सपर्ट लोगों से मिलने का मौका मिल सकता है। धार्मिक या फिर मांगलिक कार्य, घर में कोई न कोई शुभ कार्य की आज स्थिति होगी, या हो सकता है पूजा पाठ का कोई आपने आयोजन किया हो, उससे बहुत ही सुखद स्थिति होने वाली है। आज का दिन एक्सपेंसेस ज़्यादा होंगे। आज का लकी कलर पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 3। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है, ये मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 22 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% इस चंद्रमा को बेटर बना देता है। 33% फिर भी आपको एफर्ट ज़्यादा करने पड़ेंगे, भाग्य का फल आपको कम मिलेगा। तो राशि से 9th house में चंद्रमा होने से गवर्नमेंट सेक्टर से या मैनेजमेंट से कहीं कहीं डर लगा रहता है, व्यक्ति भयभीत रहता है, अंदर से उसकी स्थिति या उसका कॉन्फिडेंस वीक हो जाता है, लेक ऑफ कॉन्फिडेंस का शिकार हो जाता है और ऐसी स्थिति में व्यक्ति को मान सम्मान खोने का डर सताता रहता है, नौकरी जाने का भय सताता रहता है। बहुत से लोगों को अपने सामान का लॉस हो सकता है, सामान चोरी हो सकता है या सामान गुम हो सकता है, अतः सामान में स्पेशली कपड़ों की हानि हो सकती है। जैसे बहुत लोग ट्रैवलिंग करते हैं तो सामान का सूटकेस कोई उठा करके ले जाता है, बाई मिस्टेक भी कोई लेके चला जाता है, लेकिन जब तक वापस नहीं मिलता है तब तक तो आपका सामान आपके हाथ में नहीं है। संतान के साथ में अच्छा विचार विमर्श होता है और उससे कुछ न कुछ अच्छे नतीजे निकल करके आते हैं, जिससे गेन बढ़ जाता है या उनके जीवन में एक प्रकार का एम मिल जाता है, टारगेट मिल जाता है।
व्यवसाय में यदि बहुत बड़ा निवेश करना है तो उस स्थिति में आपको रुकना चाहिए। दोपहर के बाद में, दोपहर को 3:40 से समय आपका बहुत अच्छा स्टार्ट होने वाला है। वहां पर आपको ये चंद्रमा 67% ही पॉजिटिविटी देगा, लेकिन स्थितियां जो बिजनेस में या कैरियर में और ज़्यादा अच्छी होने वाली है। और ये जो अच्छा समय है, ये अच्छा समय 9 तारीख की सुबह 8:40 तक आपको निरंतर सुख देता रहेगा, निरंतर आपको पॉजिटिविटी देता रहेगा। ऐसी स्थिति में शॉर्ट टर्म गेन यदि कोई करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट कोई करना चाहते हैं तो आराम से कर सकते हैं। आज का लकी कलर है मेजेंटा कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 6। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से 8th house में चंद्रमा विराजमान है, जो शुभ फल नहीं देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 34 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% इस चंद्रमा को नेगेटिव बना देता है। सिर्फ 33% ही आपको सपोर्ट मिल पाता है। ऐसी स्थिति में सावधान ज़्यादा रहना पड़ेगा। स्पेशली आपको सूर्योदय से लगा करके दोपहर के 3:40 तक ज़्यादा केयरफुल रहना पड़ेगा। उसके बाद में चंद्रमा मिथुन राशि में प्रवेश करने से राहत मिलेगी। राशि से 8वां चंद्रमा रूखा व्यवहार करवाता है, एनर्जी डाउन रहती है या रोगग्रस्त रहता है। व्यक्ति में एक प्रकार से क्रोध और आवेश इतना विद्यमान रहता है कि वो झगड़ा करने के लिए लालायित रहता है। जहां उसको मिल जाएगा वहां अपनी भड़ास निकालने के लिए वो अपनी ऊर्जा निकालेगा, या ये बोल सकते हैं कि वो व्यक्ति एक प्रकार से रेडी है लड़ाई झगड़ा करने के लिए। सारे दिन व्यर्थ की चिंताग्रस्त रहेगा, जो चीज़ उसके बस में नहीं है वो सोच सोच करके परेशान होता रहेगा। राशि से 8वां चंद्रमा अनहोनी घटनाओं के लिए माना जाता है, अतः जो आपने सोचा नहीं वो सिचुएशंस आपके सामने आ सकती है। और ऐसी स्थितियों में जो व्यक्ति अवेयर है, जो व्यक्ति मेंटली प्रैक्टिकल है या जिसने सोच करके रखा है कि कौन सी सिचुएशन में उसे क्या करना है, वो व्यक्ति आसानी से इन घटनाओं से, इन सिचुएशन से बच करके निकल जाता है। अन्यथा हेल्थ में या स्वास्थ्य से संबंधित अपच का शिकार हो सकता है या खराब खाना पीना होने से व्यक्ति बीमार हो सकता है, अनिष्ट की आशंका रहेगी और साथ ही साथ जो जहरीले जीव जंतु हैं उनसे भी व्यक्ति को डर लगा रहता है, भयभीत होता रहता है। आज का लकी कलर है सिल्वर कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 5। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से सप्तम भाव में गृह सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह स्थिति बहुत ज़्यादा शुभ रहती है। भाग्य भाव का अधिपति चंद्रमा है, अर्थात यहाँ पर केंद्र और त्रिकोण का संबंध बन जाता है। इस सिचुएशन को राजयोग बोलेंगे। नक्षत्र तारा सिद्धांत से जन्म तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 25 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देता है।
ऐसी स्थिति में आज सुबह से लगा करके दोपहर के 3:40 तक आप शुभ चंद्रमा का फल लेंगे, उसके बाद में राशि से 8वां चंद्रमा आ जाएगा, फिर आपको सावधान रहना पड़ेगा। ऐसी स्थिति में आज दोपहर तक फाइनेंशियली गेन, वाहन का सुख, अच्छी हेल्थ और साथ साथ में अच्छी रेपुटेशन, एक प्रकार से आज जो भी एफर्ट करेंगे, जो भी कर्म करेंगे, जो भी बिजनेस करेंगे या बिजनेस के लेन देन करेंगे, उसमें भारी आपको प्रॉफिट मिलेगा, जिससे आप मेंटली बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाएंगे, या ये बोल सकते हैं बहुत ज़्यादा प्रसन्नता से सुख और शांति महसूस होगी। जो लोग जॉब में हैं वो भी आज कुछ ऐसा क्रिएशन करेंगे, ऐसी बात बोलेंगे या ऐसा एफर्ट करेंगे जिससे उनको भी उन्नति मिलेगी और आपके बड़े अधिकारियों पर आपका अच्छा प्रभाव पड़ेगा। आज का दिन अच्छे खाने के लिए और अच्छे गृहस्थ सुख के लिए जाना जाएगा। जो लोग आज यात्रा पर हैं वो छोटी छोटी यात्रा करके आनंद का अनुभव करेंगे। सब मिलाकर के आज प्रसन्नता भरा दिन है, लेकिन शाम के बाद में आपको अपने आचार विचार पर थोड़ा कंट्रोल रखना पड़ेगा, अन्यथा बातें बिगड़ सकती है। आज का लकी कलर है मैरून और आज का लकी नंबर है नंबर 3। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से 6th house में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है, ये बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 27 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना रहा है। आज दोपहर में लगभग 3:40 पे चंद्रमा चेंज हो जाएगा, वो चंद्रमा भी आपके लिए सुखद है। ऐसी स्थिति में आने वाली 7 तारीख की प्रातः से राशि से 8वां चंद्रमा आएगा, वहां तक स्थितियां आपके नियंत्रण में, वहां तक स्थितियां आपके लिए पॉजिटिव है, कंफर्टेबल है। तो राशि से 6th house में आया हुआ चंद्रमा फाइनेंशियल गेन देता है, इन्वेस्टमेंट में लाभ देता है, अच्छी हेल्थ देता है और साथ ही साथ पैसे कमाने के लिए बहुत सारे रास्ते देता है, रिसोर्सेज डेवलप करता है या जो रिसोर्सेज ऑलरेडी आपने बनाए हुए हैं उनसे फाइनेंशियल गेन होता है। और जब कोई चीज़ की सक्सेस मिलेगी, गेन होगा, तो यश भी मिलेगा और व्यक्ति को खुद को कॉन्फिडेंस भी आएगा और उसको आनंद भी मिलेगा। अर्थात कॉन्फिडेंस का मतलब ही एक प्रकार से सुख मिलना है या शांति मिलना है। जो लोग युवा हैं, यंगस्टर्स हैं, वो आकर्षण में वार्तालाप करेंगे, अर्थात अपोजिट जेंडर के साथ में दोस्ती करेंगे। जो व्यक्ति ज़्यादातर बाहर ही रहते हैं, ट्रैवलिंग पर रहते हैं, उन लोगों को घर में रहने का यहाँ पर सुख मिलेगा राशि से 6th house के चंद्रमा में। और जो आपके शत्रु हैं, जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, जो आपके विरोधी हैं, वो इस समय शांत होंगे या आपसे हार जाएंगे। आज का दिन एक प्रकार से बहुत ज़्यादा खुशी, अचीवमेंट और प्रोग्रेस के साथ साथ ही आपको बहुत अच्छे रिश्ते, सुखद एहसास और घर परिवार के अंदर मंगल कामनाओं वाली स्थिति या शुभ स्थिति देखने को मिलेगी। आज का दिन गृहस्थ सुख के लिए, दाम्पत्य सुख के लिए बहुत ज़्यादा शुभ है और इसी के चलते आज का लकी कलर है ब्रॉन्ज कलर और लकी नंबर रहेगा नंबर 9।
आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा मौजूद है, जो कि प्राय मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार शेम तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 28 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% इस चंद्रमा को पॉजिटिव बना देते हैं। 33% फिर भी वीकनेस रहती है, मायूसी रहती है, अनसेटिस्फैक्शन रह सकता है। लेकिन आज दोपहर को 3:40 पे ये चंद्रमा जो ही चेंज हो जाता है, वहां पर स्थितियां बेटर हो जाएंगी। ये चंद्रमा 100% पॉजिटिव फल देने लगेगा। इसका मतलब है शाम के बाद में कंटिन्यू लगभग आगे 4 दिन तक स्थितियां आपके लिए बहुत बेटर है। अर्थात 9 तारीख की सुबह 8:40 तक आप कंटिन्यू अच्छा समय, शुभ समय, पॉजिटिव समय ही देखेंगे। और ऐसी स्थिति में कोई प्लानिंग करनी हो शॉर्ट टर्म गेन के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए, तो आप कर सकते हैं। तो राशि से पांचवा चंद्रमा सूर्योदय से लगा करके दोपहर को 3:40 तक आपको ऑब्स्टेकल्स देगा। जो भी आपका काम काज है उसमें कोई न कोई अड़चने आएंगी, काम लंबा खिंच जाएगा, समय पर काम नहीं होगा। ऐसी स्थितियों से आपको घबराना नहीं, फ्रस्ट्रेट नहीं होना है कि सिर्फ मेरे साथ में क्यों होना है, सिर्फ आपके साथ नहीं हो रहा है। आपकी राशि वाले जितने भी लोग हैं, जो जो भी काम कर रहे हैं, उन सभी के साथ में ऑब्स्टेकल्स आएगी। जो काम नहीं करेंगे उनको तो ऑब्स्टेकल्स आने का सवाल ही नहीं है। मन में अशांति रहेगी और साथ ही साथ जो लोग रिलेशनशिप में, प्रेम प्रसंगों में हैं, वो बुरी आसक्ति से या मोह जाल में फंस करके कोई न कोई नेगेटिव हरकत कर सकते हैं, जिससे आपकी बदनामी हो सकती है या और कोई प्रॉब्लम, लीगल प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। सावधान मैंने आपको कर दिया है, बचना आपका काम है। राशि से पांचवा भाव स्टमक, इंटेस्टाइन अर्थात पेट से संबंधित जाना जाता है, तो वायु प्रकोप अर्थात गैस से संबंधित प्रॉब्लम या गठिया से संबंधित प्रॉब्लम आज आपको परेशान कर सकती है। जो लोग आज यात्रा पर हैं उनकी यात्रा असुविधापूर्ण हो सकती है या फिजूल खर्ची बहुत हो सकती है। दोपहर तक आपको निराशा हो सकती है या कहीं न कहीं से इंसल्ट भी हो सकती है, लेकिन दोपहर के बाद में सारी सिचुएशन एकदम से बदल जाएगी। अतः जहां लॉस हो रहा है वहां गेन होने लगेगा, जहां ऑब्स्टिकल्स है वहां स्मूथनेस आ जाएगी। तो ऐसी स्थिति में थोड़ा सा टाइम को मैनेज कर लीजिएगा। दोपहर के बाद में जो भी एफर्ट करेंगे वो ज़्यादा सक्सेसफुल रहेंगे। और इसी के चलते आज का लकी कलर है ब्राउन कलर और आज का लकी नंबर रहेगा नंबर 7। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में चंद्रमा विराजमान है। फोर्थ हाउस होता है सुख का, भूमि भवन वाहन के सुख का। यह चंद्रमा शुभ फल नहीं देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार शेम तारा का 7 अर्थात कल्याणकारी तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 22 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% आपका बचाव करेंगे। 33% फिर भी आपको नेगेटिव टाइम पीरियड भोगना पड़ेगा। लेकिन ये आपकी लिए अच्छा है, किस्मत अच्छी है कि आज का दिन विशेष दिन करवा चौथ का दिन होने के बावजूद भी आपका ये चंद्रमा है सारे दिन नहीं चलने वाला है।
दोपहर को 3:40 पे ये जो नेगेटिव चंद्रमा ये समाप्त हो जाएगा और राशि से पांचवां चंद्रमा आ जाएगा, वो फिर भी इससे बेटर है, क्योंकि ये आपको एंग्जाइटी देगा, आप आवेश देगा, क्रोध देगा, डिप्रेशन देगा या आपको कहीं न कहीं से तनाव देगा। उन सब चीज़ से आप निकल जाएंगे शाम होते होते। ऐसी स्थिति में आज का समय, घर में जो पूजा पाठ का समय है, उस समय आपकी हेल्थ, आपका मन दोनों शांत होंगे और ऐसी स्थिति में उस एक्टिविटी का या उस पूजा पाठ का आप आनंद ले पाएंगे, क्योंकि आपका रहना तो जरूरी हो गई। राशि से फोर्थ हाउस में आया हुआ चंद्रमा घर और परिवार में विवाद दे सकता है, मानसिक रूप से परेशान कर सकता है और ऐसी स्थिति में व्यक्ति का मन एक जगह लगता नहीं है, जिसको चंचलता कहा जाता है, उच्चाटन कहा जाता है। व्यक्ति जहां पर रहना चाहिए उसकी जगह कहीं और, या फिर जहां पे कोई प्रॉब्लम होती है वहां से भागना चाहता है, फेस करने से घबराता है। ऐसी स्थिति में वो और कोई रास्ता और कोई जगह ढूंढ लेता है। जो लोग हार्ट पेशेंट है या जिनका हार्ट वीक है, हाई ब्लड प्रेशर के शिकार हैं, उनको छाती या पेट में दर्द की शिकायत हो सकती है, उनसे सावधान रहना है। और आज के दिन दोपहर के बाद में स्थितियां आपके लिए अच्छी होने वाली है, लेकिन बहुत सारे व्यक्ति आज के दिन जल से अर्थात पानी से भयभीत हो सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। आज का लकी कलर है ब्लू कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 5। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा हमेशा शुभ फल ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार विपत तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 34 डॉट, ये कॉम्बिनेशन मिला करके इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव और 33% नेगेटिव बनाता है। लेकिन दोपहर को 3:40 से यही चंद्रमा 67% नेगेटिव बन जाएंगे और 33% ही आपको सपोर्ट मिल जाएगा, क्योंकि दोपहर को 3:40 पे ये चंद्रमा अगली राशि में मिथुन राशि में चले जाएंगे, जो कि आपकी राशि से फोर्थ हाउस है और फोर्थ हाउस का चंद्रमा व्यक्ति को व्यर्थ में ही दुखी करता है, परेशान करता है और व्यक्ति का गुस्सा बढ़ जाता है। लेकिन जब तक शुभ समय है तब तक तो फायदा लीजिए। राशि से तीसरे भाव में आया हुआ चंद्रमा फाइनेंशियली गेन देता है, बहुत अच्छी शॉपिंग करा देता है, हेल्थ बहुत अच्छी रहती है और जो भी आपके अपोजिटर्स हैं, जो भी आपके विरोधी हैं, जो भी आपसे द्वेष भाव रखने वाले हैं या शत्रु है, उन पर आप बहुत अच्छा कंट्रोल कर पाएंगे या उनको आप शांत कर देंगे अपने प्रयासों से, अपनी स्ट्रेटेजी से। आज का दिन धैर्य और साथ ही साथ संयम के साथ में मन में प्रसन्नता का है। जिन मित्रों के साथ में मिलना चाहते हैं वो आज मिल पाएंगे, या जो लोग दोस्ती करने के इच्छुक हैं उन लोगों को वो दोस्ती एक्सेप्ट हो जाएगी। और आज आपको काफ़ी समय के बाद में मानसिक शांति भी महसूस होगी। जो आपका पैसा बकाया था वो भी मिलने के योग हैं। ऐसी स्थिति में आज के दिन आपको खूब मन लगा करके काम करना चाहिए, क्योंकि स्थितियां पॉजिटिव ज़्यादा हैं। और इसी के चलते आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 9।
ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की, विशेष जानकारी की। आज के विशेष उपाय के सेगमेंट में तो करवा चौथ के मुहूर्त और सावधानियों की बात करेंगे और चंद्रमा को जल देते समय कौन सा मंत्र बोलना चाहिए और आपको पति की लंबी आयु का विशेष मंत्र कौन सा है, ये भी मैं जानकारी इसी सेगमेंट में देने वाला हूं। करवा चौथ का व्रत कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को किया जाता है। यह व्रत सुहागिन स्त्रियां अपने पति की लंबी आयु के लिए करती है। इस व्रत को चतुर्थी तिथि के आरंभ होने से लेकर के चंद्र उदय तक किया जाता है। इस व्रत में महिलाएं पूरे दिन निर्जला रहती है, अर्थात बिना पानी के रहती है और शाम को चांद के उदय होने के बाद में व्रत खोलती है। इस व्रत में शिव परिवार सहित चंद्र देवता की भी पूजा की जाती है। इस व्रत के कुछ नियम भी हैं जिनका पालन जरूर किया जाना चाहिए। इस व्रत में कहीं सरगी खाने का रिवाज है तो कहीं नहीं है, इसलिए अपनी परंपरा के अनुसार ही व्रत रखना चाहिए। सरगी व्रत के शुरू में सुबह दी जाती है। एक तरह से यह आपको व्रत के लिए दिन भर ऊर्जा देती है। इस व्रत में मिट्टी के करवे लिए जाते हैं और उनसे पूजा की जाती है। इसके अलावा करवा चौथ की माता की कथा सुनना भी यहाँ बहुत जरूरी होता है। करवा चौथ की पूजा में भगवान शिव, भगवान गणेश, माता पार्वती और कार्तिकेय सहित नंदी की भी पूजा की जाती है। आइए, जब पूजा की बात चल रही है तो मैं आपको पूजा का शुभ मुहूर्त बता देता हूं। मैंने विशेष रूप से दो शहरों के लिए मुहूर्त यहां पर आपको बता रहा हूं, बाकी साइड स्क्रीन में बहुत सारे शहरों के मुहूर्त लिखे हुए आपको दिखाई देंगे। आप अपनी सुविधा के अनुसार उनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या उनको कहीं नोट कर सकते हैं। आइए अब बात करें करवा चौथ की पूजा का विशेष मुहूर्त या शुभ मुहूर्त। संध्या पूजा का जो शुभ मुहूर्त है वो दिल्ली में 4 नवंबर 2020 बुधवार की सायंकाल में 5:33 से लगा करके 6:39 तक रहेगा। और दिल्ली में चंद्र उदय रात को 8:12 पर होगा, अर्थात यहाँ से ये स्थिति आएगी जब चंद्रमा का उदय होगा। लेकिन आपके अपने शहर में कैसा मौसम है, बादल है या नहीं, उस पर भी ये डिपेंड करेगा। अब बात करते हैं मुंबई की। तो संध्या पूजा का जो शुभ मुहूर्त है करवा चौथ का, वो मुंबई में सायंकाल में 6:03 से लगा करके 7:11 तक रहेगा। और मुंबई में चंद्र उदय 8:51 पर होगा। और इसके अलावा भी जैसा मैंने अभी बताया है, बहुत से शहरों में पूजा का और चंद्रोदय का जो समय है वो साइड स्क्रीन पर, साइड प्लेट में दिखाया जा रहा है, वो आप नोट कर सकते हैं। इस व्रत को चंद्रमा के आने तक, चंद्रमा के दिखाई देने तक रखा जाता है और चंद्रमा के दिखाई देने पर चंद्रमा की पूजा करते हैं, चंद्रमा को अर्घ्य देते हैं। चंद्रमा को जल अर्पण के दौरान इस विशेष मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। सौम्य रूपम महाभाग मंत्र राज द्विजोतम मम पूर्वकृत पापम औषधि समस्व में। इसका अर्थ है मन को शीतलता पहुंचाने वाले, सौम्य स्वभाव वाले, ब्राह्मणों में श्रेष्ठ, सभी मंत्रों और औषधियों के स्वामी चंद्रमा मेरे द्वारा पूर्व के जन्मों में किए गए पापों को क्षमा करें, मेरे परिवार में सुख शांति का वास हो। अब इसी के साथ में ही जितना समय आपको सुबह से लगा करके या व्रत के समय में मिले, आप पति की दीर्घायु की कामना करके इस मंत्र का जाप करें, या जब चंद्रमा को अर्घ्य दें, चंद्रमा को जब जल अर्पित करें, तब तो इस मंत्र का जाप या जो उच्चारण है जरूर करें। मंत्र इस प्रकार है। नमस्ते शिवाय सर्वाण्ये सौभाग्यम संतति शुभाम प्रयच्छ भक्ति युक्ता नाम नारीणाम हर वल्लभे। पूजा के बाद में चंद्रमा को छलनी से ही देखा जाता है और उसके बाद में पति को भी उसी छलनी से देखते हैं। हर जगह अपने अपने रीति रिवाजों के अनुसार व्रत रखा जाता है। उसके बाद में व्रत करने वाली महिला अपने पति के हाथ से पानी पी करके या कुछ निवाला लेकर के व्रत खोलती है। इसी समय चंद्रमा का दर्शन करके पति के हाथों निवाला लेकर पति के चरणों को स्पर्श करके आशीर्वाद लेना चाहिए। चंद्रमा के सामने यह प्रक्रिया पूरी होने से चंद्रदेव का भी आशीर्वाद पति पत्नी को मिलता है, जिससे दोनों के बीच में आपसी लगाव में वृद्धि होती है और पत्नी के द्वारा पति के लिए की गई दीर्घायु की कामना भी पूर्ण होती है। और शिव जी का आशीर्वाद, शिव परिवार का आशीर्वाद भी निरंतर बना रहता है, जिससे दोनों का जीवन सुखमय होता है और पति की आयु लंबी होती है या पति की आयु बढ़ती है। आइए अब बात करें करवा चौथ व्रत की कुछ खास बातें। जो महिलाएं इस वर्ष पहली बार करवा चौथ का व्रत कर रही है उनको तो यह जानकारी होना ज्यादा जरूरी है। इस दिन पति की लंबी उम्र के साथ में संतान सुख भी मिल सकता है और करवा चौथ के दिन श्री गणेश जी, माँ गौरी और चंद्रमा की पूजा की जाती है और चंद्रमा के पूजन से महिलाओं को पति की लंबी उम्र और दाम्पत्य सुख का वरदान मिलता है। विधि विधान से ये पर्व मनाने से महिलाओं का सौंदर्य भी बढ़ता है और करवा चौथ की रात सौभाग्य प्राप्ति के प्रयोग का फल निश्चित ही मिलता है। आइए अब मैं आपको बताता हूं कि करवा चौथ के व्रत में क्या करना है और क्या नहीं करना है। केवल सुहागिनें या जिनका रिश्ता तय हो गया हो वही स्त्रियां ये व्रत रख सकती हैं। करवा चौथ के दिन लाल और पीले कपड़े पहनना विशेष शुभ माना जाता है, विशेष शुभ फलदायी माना जाता है। करवा चौथ का व्रत ब्रह्म मुहूर्त से अर्थात सूर्योदय के पहले से जब वो तिथि आरंभ होती है वहां से चंद्र उदय तक रखा जाता है। ये व्रत निर्जल रहकर ही करना चाहिए।
इस दिन पूर्ण श्रृंगार करना और अच्छा भोजन आपको बना करके रखना चाहिए या अच्छा भोजन करना चाहिए। पत्नी के अस्वस्थ होने की स्थिति में पति भी ये व्रत रख सकते हैं, उनके लिए कामना कर सकते हैं। उनके शुभता के लिए या उनके मंगल के लिए, उनके अच्छे स्वास्थ्य के लिए आप भी ये कर्म कर सकते हैं। करवा चौथ के इस विशेष पर्व पर आप सभी बहनों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं। ईश्वर करे आपका ये व्रत सफल हो और मैं कामना करता हूं कि आप जिस मंगल कामना से, जिस इच्छा से आप ये व्रत कर रही हैं, वो आपकी सभी कामनाएं पूर्ण हो। आप सदैव सौभाग्यवती बनी रहें और आपके पति की आयु दीर्घायु में परिवर्तित हो या उनकी लंबी आयु हो। आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।